सास बहू ऐसी चाय बना कि पीते ही तन बदन झूमने लगे। बहू, लेकिन माँ जी, हमारे यहाँ तो भैंस का दूध आता है, नागिन का नहीं। सास बहू की बुराई करते हुए अपने बेटे से, तुम्हारी बीवी में बहुत सारी कमियां हैं। बहू मुंह बनाते हुए, तभी तो अच्छा ससुराल नहीं मिला। सास बहू, ये पड़ोसन शकुंतला बहुत झूठी है, उसकी बातों पर कभी भरोसा मत करना। वैसे तुमसे सुबह क्या कह रही थी? बहू, वो कह रही थी कि तुम्हारी सास बहुत अच्छी है। शादी के बाद पहली बार बहू किचन में गई और रेसिपी बुक देखकर खाना बनाने लगी। सास ने थोड़ी देर बाद फ्रिज खोला तो सिर पकड़ते हुए पूछा, ये मंदिर का घंटा फ्रिज में क्यों रखा दिया? बहू, माँ जी, किताब में लिखा है कि मिश्रण तैयार करने के बाद एक घंटा फ्रिज में रख दें। एक सास ने नई नवेली बहू से पूछा, बहू, मान लो अगर तुम पलंग पर बैठी हो और मैं भी उस पर आकर बैठ जाऊं तो तुम क्या करोगी? बहू, तो मैं उठकर सोफे पर बैठ जाऊंगी। सास, अगर मैं भी आकर सोफे पर बैठ जाऊं तो क्या करोगी? बहू, तो मैं फर्श पर चटाई बिछाकर बैठ जाऊंगी। सास, अगर मैं भी चटाई पर आ जाऊं तो फिर क्या करोगी? बहू, तो मैं जमीन पर बैठ जाऊंगी। सास मजे लेते हुए आगे बोली, और मैं जमीन पर भी तुम्हारे बगल में बैठ गई तो क्या करोगी? बहू खींचकर, तो मैं जमीन में गड्ढा खोदकर उसमें बैठ जाऊंगी। सास, और अगर मैं गड्ढे में भी आकर बैठ गई तो? बहू, तो मैं ऊपर से मिट्टी डालकर सिलसिला खत्म कर दूंगी। सास अपनी बहू से परेशान थी क्योंकि वो कोई काम नहीं करती थी। एक दिन सास ने अपने बेटे के साथ मिलकर सलाह की, कल सुबह मैं घर में झाड़ू लगाऊंगी और तुम मुझे टोकना कि लाओ माँ मैं कर देता हूँ। इस तरह बहू को कुछ तो शर्म आएगी। सुबह जैसे ही माँ झाड़ू लगाने लगी, बेटा लाओ माँ मैं कर देता हूँ। बहू, अरे इसमें झगड़ने की क्या बात है, एक दिन माँ लगाएंगी और एक दिन तुम लगा लेना।